Hiiii beauties, so welcome back to my you tube channel styleup Shiksha, my self Shiksha Singh. आज मैं आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी साड़ी जो है वो ड्रेप करना बताऊंगी, वो भी बॉडी पे कैसे फिट दिख सकती है साड़ी। ये रहा मेरा फाइनल लुक आप लोगों के सामने जो मैंने ड्रेप करके बताया हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रहा मेरा लास्ट वाला फैब्रिक जो मैं राइट साइड से टकिंग करते हुए अपना फर्स्ट राउंड जो है उसे कंप्लीट करूँगी। सो, मेरा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो चुका है, बस उसे मुझे टक करना है। सो, मैं फर्स्ट टकिंग के सामने ही उसे मैं टक कर दूंगी, उसके बाद सारा फैब्रिक को मैं इन कर दूंगी। अच्छे से इन करने के बाद उसकी जो फिनिशिंग है उसे मुझे अच्छे से देनी पड़ेगी, क्योंकि बेसिक राउंड की जो फिनिशिंग है बहुत ही अच्छे से देनी पड़ती है, जिससे बहुत ही अच्छा सा उसका जो लुक है बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगे। सो, मेरा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो चुका है। अब बारी आती है पल्लू की प्लेट्स की। सो, सो ये रहा मेरा फैब्रिक जो आप लोगों के सामने है पल्लू वाला। ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने वाला कलर है, क्योंकि ऑरेंज कलर है, ऑरेंज कलर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। सो मैं सारा प्लेट्स जो है पल्लू का प्लेट्स वन बाई वन करके अच्छी तरीके से अरेंज करते हुए सिक्योर कर लूँगी। सिक्योर करते हुए एक सेफ्टी पिन से मैं उसे सेट कर लूँगी, जिससे मेरा एक भी फैब्रिक जो है वो इधर उधर ना हो। हालांकि अभी मैं सेट नहीं करने वाली हूँ पल्लू का प्लेट्स, क्योंकि मैं पहले अपना नीचे का सारा प्लेट्स अरेंज करूँगी, उसके बाद मैं पल्लू वाला प्लेट्स सेट करूँगी। सो बैक साइड से नीचे वाला प्लेट्स घुमाते हुए सामने की तरफ ले आना है। जब आपका नीचे वाला जो फैब्रिक है वो सामने की तरफ आप ले आइए तो उसे अच्छी तरीके से आप साइज कर लीजिए। टाइटली आपको साइज कर करके छोड़ देना है। इसे बाद में आपको एडजस्ट करना है, कहाँ पे ये आप एडजस्ट कर सकते हो वो मैं बाद में बताऊंगी। पहले आप प्लेट्स सारा अरेंज कर लीजिए। जो फैब्रिक का प्लेट्स है वो अगर फैब्रिक का जो प्लेट्स अच्छे तरीके से आप सभी अगर सेट करते हो तो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। ये रहा मेरा लास्ट वाला फैब्रिक, पहले उसे मैं अच्छी तरीके से सेट कर लूँगी। सेट करने के बाद उसी के अकॉर्डिंग मैं अपने सारे फैब्रिक को प्लेट्स में अरेंज करते हुए जाऊंगी, क्योंकि अगर फर्स्ट वाला जो प्लेट्स होता है वो अगर साइज करके आप उसी के अकॉर्डिंग प्लेट्स अरेंज करते हो तो आपका राइट के साइड पे एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं बचता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। सो उसी के अकॉर्डिंग सारा प्लेट्स मैं अच्छी तरीके से वन बाई वन करके सेट कर ले रही हूँ। एंड मेरा सारा प्लेट्स सेट हो चुका है, उसे मैं वन बाई वन करके अच्छे से थोड़ा सा डिस्टेंसिंग देते हुए अपने लेफ़्ट वाले फिंगर से पकड़ते हुए अंदर की साइड में सारे फैब्रिक को टक कर दूंगी। आपको बेली बटन के सामने ही टक करना है।
सो मैंने बेली बटन के सामने टक कर लिया है। बचा हुआ फैब्रिक मैंने अच्छी तरीके से सेट कर लिया है। सारे प्लेट्स को लेते हुए एक सेफ्टी पिन आपको बेली बटन के नीचे लगा लेना है। जब आप बेली बटन के नीचे एक सेफ्टी पिन लगा लीजिए, उसके बाद आपको क्या करना, जो बचा हुआ फैब्रिक है उसे भी वैसे रहने दीजिए। राइट साइड से आप थोड़ा सा फैब्रिक निकाल लीजिए। बाहर फैब्रिक निकालने के बाद आपको राइट हैंड को इन करना है। राइट हैंड को इन करने के बाद आप अपने फैब्रिक को अपने हैंड से पकड़ते हुए बाहर निकालना है। आपको टाइटली आपको बाहर निकालना है खींचते हुए, जिससे आपका जो साइड का शेप है बहुत ही ज़्यादा प्यारा आए और बॉडी पे बहुत ही अच्छे से फिट दिखे। सो मैंने टाइटली खींचते हुए उसे बाहर निकाल के एक रोल बनाते हुए मैं अंदर की तरफ इन कर लूँगी अपने फैब्रिक को। सो मैंने अपने फैब्रिक को इन कर लिया है। उसके ऊपर से जो मैंने फैब्रिक निकाला हुआ था उसे मैं उसी के ऊपर अच्छी तरीके से सेट कर दूँगी, जिससे ऐसा ना लगे कि मैंने यहाँ पे कोई भी फैब्रिक एक्स्ट्रा सिक्योर किया है। सो आप लोग को मैंने बताया था बेली बटन के नीचे एक सेफ्टी पिन लगाने के लिए, उसके नीचे भी आपको एक सेफ्टी पिन लगाना है। अगर आपका प्लेट्स और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाना है तो आपको एक सेफ्टी पिन लगाना है, जैसे मैं लगा रही हूँ। एंड then अब बारी आती है पल्लू के प्लेट्स की। सो, पल्लू के प्लेट्स मैंने नहीं अरेंज किया था, उसे मैं अरेंज कर लूँगी। पहले मैं अपना सेफ्टी पिन निकाल लूँगी पल्लू के प्लेट्स से। निकाल के अच्छी तरीके से मैं अपने जो मेरा ब्लाउज है उसके थोड़ा सा बैक साइड ले जाकर मैं एक सेफ्टी पिन, सिंपल वाला सेफ्टी पिन आप लेना, उसी से अपने सारे फैब्रिक को अच्छी तरीके से सिक्योर कर लेंगे। जब अच्छी तरीके से सिक्योर हो जाए तो आप सारे फैब्रिक को सेट करते हुए एक बार अच्छे से सेट कर लीजिए। So this is my final look. आप लोगों के सामने है मेरा फाइनल लुक। कैसे लगा मेरा फाइनल लुक? मैंने बहुत ही इजी तरीके से आप लोगों को बताया है। अगर ऐसे ही आप लोग भी ड्रेप करना चाहते हो तो आप लोग भी ड्रेप कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So then take care and bye.